वेल्कम बेक टू आवर चैनल दोस्तों मेरा नाम अली एदर है भाई आज जम देखेंगे इंडिया के टाप एट रिचेस्ट टेंपल्स पहले टाप टेंड देखे थे और भी बहुत सार टेंपल मिस्टीज वाले भी देखे थे जो करिश्माई टेंपल अभी रिचेस्ट भा भारत सभी धर्मों का एक मिला जुलादेश है यहां सभी धर्मों के लोगों के लिए उनके पुद्र स्थान भी बनाये गए हैं वहीं हिंदों के लिए भी हजारों की संख्या में मंदिर मौझूद है जहां हर साल देवी देवताओं के दर्शन के लिए बड़ी संख्या में श्रध्धालो अपन सिर जुकाने और मुराद मांगने पहुंचते हैं और करोडों का चड़ावा भी चड़ाते हैं भारत में हिंदों की आस्था मंदिरों में विराजमान भगवान से इस कदर जुड़ी है कि वो उसके लिए कुछ भी करने को तयार रहते हैं तबी तो भक्त अपनी श्रध्धा और भक्ती के लिए मंदिरों में लाखों का दान करते हैं और दान के बलबूते भारत के सैकड़ों मंदिर आज अमीर मंदिरों की लिस्ट में शामिल है चलिए आज हम आपको देश के उन खास मंदिरों के बारे में बताते हैं जिन में सबसे ज़्यादा चड़ावा चड़ता है और ये मंदिर भारत के सबसे अमीर मंदिर भी है तो चलिए और देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं केरल के तिरुवनंत पुरम में सित पदम नाव स्वामी मंदिर किवल भारत ही नहीं बलकि विश्व के सबसे अमीर मंदिरों में से एक है ये मंदिर भगवान विश्णू को समर्पित है और द्रिविड शैली वास्तुकला में बनाय गया है जो दक्षन भारत में काफिय प्रचलित है इस मंदिर के देखबाल 53 कोर के पूरु शाही परिवार द्वारा की जाती है मंदिर के गर्भ ग्रह में भगवान विश्णू की विशाल मूर्ती विराजमान है जिसे देखने के लिए हजारो भक्त दूर दूर से यहां आते हैं इस प्रतिमा में भगवान विश्णू शेशनाग पर शैन मुद्रा में विराजमान है ऐसी मानेता है कि तिरुवनंत पुरम नाम भगवान के अनंत नामक नाग के नाम पर रखा गया है 2011 में कोट के आदेश पर यहां के दो तहकानों में से एक तहकाने को खोला गया था जिसमें कई क्योंटल सोना और हीरे जवाहरात मिले जिनकी कीमत दो लाग करोड रुपे आँकी गई ऐसा माना जाता है कि शायद यह ऐसा कोई मंदिर होगा जिसके पास इतनी संपत्ति होगी और ना कोई और मंदिर इसका मुकाबला कर सकता है आंद्रप्रदीश की चतूर जिले में धन और वैभों के भगवान शिरी तिरुपती बाला जी का मंदर स्थित है यह मंदिर वास्तूकला का अध्वत नमूना है मंदिर साथ पहाड़ों से मिलकर बने तिरुमाला की पहाड़ों पर स्थित है कहते हैं कि तिरुमाला की पहाडिया विश्व की दूसरी सबसुप्राचिन पहाडिया हैं इस तिरुपती मंदिर में भगवान वेंकटेश्वर निवास करते हैं तिरुपती बालाजी मंदिर भगवान विश्णु और देवी लक्षमी को समर्पित मंदिर है भगवान विश्णु के रूप में बाला जी का मंदर यहां की सात्वी चोटी वेंकटाद्री परस्तित है इस वज़े से बाला जी को वेंकटेश्वर के नाम से पुकारा जाता है यहां बाला जी की करीब साथ फिर टूँची शामवर्ण की प्रतिमा स्थापित है इसके साथ ही 650 करोड रुपे की वार्शेगाए के साथ तुरुपती बाला जी मंदर दुनिया का दूसरा सबसे अमीर मंदर है अलग-लग बैंकों में मंदर का 3,000 किलो सोना जमा है जबकि मंदर के पास 1,000 करोड रुपे की फिक्स डिपॉजिट भी है इस मंदर को तमिल राजा थोंडाइमन ने बनवाय था इस मंदर में लगभग 50,000 श्रधालो रोज दर्शन करने हाते हैं हैदराबाद के साथवे निजाम मीर उस्मान अली खान ने वर्ष 1951 में इस मंदर के प्रती 80,000 रुपे का दान दिया था इस मंदर में बहुत से लोग जानते होंगे साई बाबा जो कि एक भिक्षोग, गुरू, फकीर थे उन्हें उनके भक्तों त्वारा संत कहा जाता है उनके असली नाम जन, पता और माधा-पिता के संधर्ब में कोई सूचना उपलब्द नहीं है साई शब्द ने माहराश्टर के शिरिड़े में पहुँचने के बाद मिला साई बाबा पर हर धर्म के लोग विश्वास करते हैं यही वज़े कि शिरिड़ी के साई मंदिर में सिर्व भारत से ही नहीं बलकि विदेशों से भी हजारों भक्त दर्शन के लिए आते हैं जिन में से सैकडों लोग दान करते हैं ऐसा माना जाता है कि इनका सिंहासन ही 94 किलोग्राम सोने का बना है इस मंदर की संपती और आय दोनों ही करोडों में है मंदर के पास लगभग 32 करोड की चांदी के जेवर हैं 6 लाग कीमत के चांदी के सिक्के हैं साथी हर साल लगभग 350 करोड का दान आता है इसी के साथ ही मंदिर भारत के अमीर मंदिरों के लिस्ट में तीसरे स्थान पर है दोस्तो भारत में हिंदूओं के सबसे पवित्र तीर्ट स्थलों में से एक है वैशन देवी मंदिर जो त्रिकुटा हिल्स में कटरा नामक जगा पर 1700 मीटर की उचाई परस्तित है मंदिर में गुफा के अंदर माथा के पिंड स्था पे थैं गुफा की लंबाई 30 मीटर और उचाई 1.5 मीटर है यहां हर साल सैकडों के लोग सोने चांदी के अभूशन चड़ाय जाते हैं इस मंदिर की देखरेक की जिम्यदारी वैशनो देवी श्राइन बोड की है आंदर प्रिदेश के तिरुमाला वेंकटेश वर मंदिर के बाद इसी मंदिर में भक्तों द्वारा सबसे जादा दर्शन किये जाते हैं यहां हर साल लगभग 500 करोड का दान आता है दोस्तों क्या आपने भी कभी वैशनो देवी के दर्शन किये हैं? अगर हां तो हमें कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताईए नमबर पांच सिद्धी विनायक मंदिर मुंबाई मुंबाई सिद्धी विनायक मंदिर गणपती बपा का सबसे लूकुप्रिय मंदिर है इसके साथ ये भी दुनिया के सबसे अमीर मंदिरों के लिस्ट में शामिल है गनेश भगवान का ये मंदिर मुंबई के पहचान से जुड़ा है इसे सेलेबरिटी मंदिर भी कहा जाता है क्योंकि बॉलिवुड का लगभग हर सेलेबरिटी इस मंदिर में माथा टेकने आता है एपल के CEO टिम कुक ने भी इस मंदिर का दारा किया था हर साल इस मंदिर में लगभग 80 करोड रुपे का चड़ावा चड़ता है इसके अलावा 125 करोड रुपे फिक्स डिपॉजिट में भी जमा है बता दे कि मंदिर को 3.7 किलोग्राम सोने से कोट किया गया है जो कोलकाता के एक व्यापारी ने दान किया था दोस्तों अगर आप भी मुंबई भूमने का प्लान कर रहे हो तो इस मंदिर को देखना बिल्कुल न भूलें ऐसा कहा जाता है कि यहां मांग recording हर मन्नात पूरी हो जाती है नमबर 6 जगनात मंदिर पूरी पूरी का शिरी जगनात मंदिर वो हिंधू मंदिर है जो भगवान जगनात यानि की शिरी क्रिशन को समरपित है ये भारत के उडिसा राज्य के तटवर्ती शहर पुरी मस्तित है जगनात शब्द का अर्थ होता है जगत के स्वामी और इनकी नगरी ही जगनात पुरी या पुरी कहलाती है इस मंदिर को हिंदों के चार धामों में से एक माना जाता है इस मंदिर के लिए जो भी दान आता है वो मंदिर की विवस्था और सामाजी कामों में खर्च किया जाता है पुरी के भगवान जगनात को समर्पित मंदिर जिसे दरिद्र नारायण यानि गरीबों के देवता के नाम से भी जाना जाता है इसकी नेट वर्थ 200 करोड रुपय है और इस मंदिर की संपत्ती 3000 करोड रुपयों से भी जादा है इसके लावा भी श्री जगनात मंदिर के पास ओडिशा और राज्ये के बाहर 6418 एकड़ की जमीन है आपको जानकर हरानी होगी कि मंदिर के पास कुल जमीन ओडिशा के पूरी शहर से भी 15 गुना दिख है नमबर साथ स्वण मंदिर अमरिटसर स्वण मंदिर को दरबार सहे भी कहा जाता है इसके आसपास के सुन्दर परिवेश और सुन की परत के कारण ही इसे सुन मंदिर कहते हैं यह अमरिट सर्फ पंजाब में सिखों का सबसब अवित्र मंदिर माना जाता है ये मंदर सिख धर्म की सहनशीलता तथा सुईकारिता का संदेश अपनी वास्तुकला के माध्यम से प्रदर्शित करता है जिसमें अन्ने धर्मों के संकीत भी शामिल किये गए हैं दुनिया भर के सिख अमरिक सरा कर सोहन मंदर के दर्शन करते हैं इस मंदर की भी सालाना आएं पांसो करोड के करीब है नमबर आथ सोमनाथ मंदर गुजराथ सोमनाथ एक महत्वपूर्ण हिंदू मंदर है जिसकी गिन्यती बारा जोतिरलंगों में प्रथम जोतिरलंग के रूप में होती है गुजराथ के सावराष्ट क्षेत्र के वेरावल बंदरगापर सित इस मंदर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्मान स्वैम चंद्रदेव ने किया था इसका उलेख रिगवेद में भी मिलता है इसे अब तक 17 बार नश्ट किया गया है और हर बार इसका पुनर निर्मान किया गया सोमनात मंदिर में हर साल लगवग 33 करोड का चड़ावा आता है इसलिए भारत के अमीर मंदिरों में से एक है दोस्तों आपने इन में से किस किस मंदिर के दर्शन किये है हमें कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करके जरू बताएं अगर आपको हमारे आज की वीडियो पसंदाई हो तो वीडियो को जादा से जादा लाइक करने के साथ साथ इसे अपने दोस्तों रिश्टेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें साथ ही अगर आप हमारे तो यार ये रिचर्स टेंपल्स आज देखें बहुत यार लोगों का प्यार है इन मंदरों के लिए यार बहुत उनका यकीन है और सो करोड़ दो सो करोड़ एक मंदर का हजार करोड़ बताया भाई साला ना इंकम तो यह पता नहीं कहां जाते होंगे इतने पेसे यार भक्त तो बेचारे दे जाते कि समझ नहीं आया ये बैंकों में जमा कर रहे हैं फिर कहां खर्च करते होंगे यार ये बड़ी रका में सोना तो इतना है कि भाई तीन अजार किलो ग्राम एक सोना है वो भी उस मंदर के बाद दा वो शाह साही बाबा का टें लिए जाते होंगे भाई देखें किया मनजर है वहाँ पर जिनका यकीन होगा उनका तो अलगी भाई बात है वो तो जाएंगे तो उनको अलगी महसूस होगा कि यार यहां पर तो क्या नजार आ है मतलब भाई हर भगवान का इनो इस तरह टेंपल ऐसा बनाया है ना पहले बता रहे दे के वहाँ पे बाला जी टेंपल एक बड़ा भाई और उसकी दो भाई इमारती इतनी बड़ी है कि हम देखकर यहरान होगे भाई क्या लोगा सी यो भाई बिलियन डालर है उसके पास भाई अर्बोर्पो का मालके वो तो मेरे क्याले गोरे दो मानते ही नहीं य इतनी दो बाल है, वरना हमारे यहां भी टेंपल बहुत है लकिन हमारे Snohs द्यान नहीं देते हैं वो बहुत है हिंदू अपना ख्याल खुद रखें लेकिन जहाँ पेदेख रहे हैं तो गवर्मेंट भी उनकी देखवाल करती है, तो यार बहुत ही है बहुत ही हुरान बड़ी महपत करते हैं उसकी बड़ी रिस्पेक्ट करते है भाई जो उनका मंदर है भाई एक एक मंदर भाई क्या बात है उनके जो मानने वाले ना वो अंगिनत पेसे लगा रहे हैं भाई अपने मंदरों पर ताकि कोई कमी पेशी ना नजर आए हमारी मंदरों पर जो भी द सब्सक्राइब करोड़े दो लाग करोड़े वाई साब यह तु भई तु भई है रहान हो गया हुआ वह तो सारा गोल्ड का बना हुआ था बीच पानी में वह एक नदारा था भाई देख तो हिंदुस्तान वाले इतने सारे सोना जान दी पता नहीं वह तो फिक्स बैंक में करोड़ों करें सोने चांदी के मालिक बैंक में पेसे रखे हुए यह सारे कि सारे करोड़ों वह भक्त विचारे दान करके जारे सब्सदार रखरी यह जाओ गरीबों गोडों जनता को दो पब्लिक बाटों कुछ नए मंदर को मेंटेन करो, ब्रंचे से अच्छा बना, सारे के सारे हमने मंदर देखें, मगर यार, अनुमा जी का मंदर मैंने नहीं देखा है, इंदुस्तान की भाई हर चीज भाई हागे, मंदर दो मंदर खाने पीने की चीज़े, और जितने भी खूप सुरत दिया ना हम पाकिस्तानी जानते हैं भाई हिरान हो जायते हैं, यह वाली भी मंदर देखें ना, आज से एकदम बढ़िया था लगा, मज़ा आगे देखा, भी क्या बात है, आज तो हमने जो मंदर देखें ना, हम तो यार, मुस्लमान, जो है ना, मजभ है हमारा, लेकिन, मैं जो किस कलर में, उनकी डिजाइन जी जो इतनी खूब सुरत हैं, बाहर से ही लोग देखते रह जाए, अंदर दो दूर की बात है, बाहर से ही जो है ना, बहर दंगेत बात है, इतने, हाँ, दूसरी बात यार, करोरे, करोरे रुपे खर्च कर रहे हैं मंदर उबिर, तो यह पैस का पैसा महफूज इसी जमाने में, इसी दोर में जो है, इतने अर्बो रुपे, करोर रुपे जो है ना, बेकों में पड़े हुए, मंदरों के हर किसी मंदर के नाम पे, इतनी हकम पड़ी हुए बेकों में, यह तो सोचने वाली बात है, बड़ी बात है, इतने सारे करोर, यार लोग तो लूट रहे हैं, गवर्मेंट इदारों को लोग लूट रहे हैं, गवर्मेंट इदारा किसी भी मुलका हो, कोई भी इदारा हो, वो पावर्फुल होता है, लेकिन लोग आजकल तो उन्हें लूट रहे हैं, यहां तो देखो, मंदरों की इतनी मिलकत, करोरो और वह भी हमारे यां बजट हो इनका बड़ा है हम आप हमें बदाओ दिखाओ के हमारे यहां किसी दरगार की इतनी बजट दिखाओ यार हमारे यहां खुद लूट बे ना भणा के लैगत अने यहатा मजार तक पहुचने से पहले ही भीकारी उनको लूट लेंगे दरगा के पास चंदाद पहुचे उनसे पहले तो इसे जो लोग भीकारी है उन्हें लूट लेंगे तो दरगा को क्या देंगे यहां देखो सिस्टम देखो इनका बड़ा कीदा हैं यह लोग जो है ना बहुत च यह तो हमारे यहां दो डड़ल टिपल हो गई रखम यह छिए सो करोड बता रहे हमारे यहां ऐठारा सो करोड होंगे यार भगते तो इतना पिसा दे रहे पेसा पिसा फिर तो कहा रहा हे यह तो पुछने की बाद है ना वहां मंदरों भी इतने दे दे लान, के साथ भाई यह अनवाद कर रहे हैं यह सच है अपने मजभब से यह सच है अपने धर्म से यह सच है और यह जितना भी जो धंग दे रहे हैं वहां के लोग जो पंडिते पुझा रही है वो भी जो है ना वो पिसा संभाल रहे है बेंकों में रख रहे है तो यह बड़ी बात यहाँ यह बड़ी बात है मेरा तो दिल जीत लिया यार भारत में इसे इसे जो यह रौस चल रहे हैं और मंदरों की जो एफास्थ कर रहे हैं लोग बहां देखो क्या यार बात है सोने चांती लगे हुए ही री लगे हुए इतनी जड़ावते हैं तो मैं तो सच बोलूँगा हमारे याँ बंगलो को लूट लेते जिनको बड़े बड़े ताले लगे हुए इनको तो गेट भी नहीं लगा हुआ है दरौजा भी नहीं है मंदरो को लेकिन इनका यार ये बड़ी बात है बड़ी बात है पिल्कुल दोस्तों बड़ी बात हैं हम रिस्पेक्ट करते हैं हर रिलीजन की इसलाव में यहीं सखाता हैं कि आप उनकी रिस्पेक्ट करो चाहे कोई भी धर हो हम आपनी इसलाव हो इसलिए हम अपनी इमतलों फीलिंग के साथ शेयर करते हैं बहुत अच्छा लगा यह रिच